सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल Education Tech को और इस बेल आइकन को भी दबाइए, जिससे मिले आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले।
जय हिंद साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chloroform ke guddharm के बारे में। तो आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस वीडियो का हमारा टॉपिक है chloroform ke guddharm के बारे में। तो जिनमें से जो प्रमुख गुणधर्म हैं इस प्रकार हैं: ऑक्सीकरण है, chloroform की क्रिया सिल्वर से कराने पर, chloroform की क्रिया नाइट्रिक अम्ल से कराने पर, chloroform की क्रिया एसीटोन से, कार्बिल एमीन अभिक्रिया और या आइसोसाइनाइड परीक्षण और राइमर टीमैन अभिक्रिया। ये सभी अभिक्रियाएं बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। परीक्षा की दृष्टि से हमारा तीसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट और चौथा, पांचवा, छठवां, ये तीनों, ये पांचों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ऑक्सीकरण भी लगभग पूछा ही जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका पहला टॉपिक ऑक्सीकरण। तो इसमें पहला टॉपिक है हमारा ऑक्सीकरण। तो ऑक्सीकरण में हमारा क्या रहेगा, इसमें chloroform सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु द्वारा ऑक्सीकृत होकर फास्जीन गैस बना लेता है, फास्जीन गैस बना लेता है जो कि एक विषैली गैस होती है। ठीक, तो इसको हम कार्बोनिल क्लोराइड भी कहते हैं, फास्जीन गैस को कार्बोनिल क्लोराइड। फिर दूसरा रिएक्शन है हमारा chloroform की क्रिया सिल्वर से कराने पर। इसमें क्या रहता है, chloroform सिल्वर के चूर्ण के साथ अभिक्रिया करके एसिटिलीन बनाता है। तो इसके लिए हम chloroform के दो अणु का उपयोग करेंगे। तो जैसे ये हो गया chloroform और ये हो गया हमारा six A G plus C H C L three, ये है हमारा chloroform, ये है हमारा चांदी। फिर इसको जब हम गर्म करेंगे तो हमारा बनेगा C H triple bond C H plus six A G C L. ये हो गया हमारा फुल रिएक्शन। फिर नेक्स्ट हमारा आता है तीसरा है chloroform की क्रिया, क्रिया नाइट्रिक अम्ल से।
नाइट्रिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? एच एन ओ थ्री। तो इसमें हमारा chloroform सांद्र नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करके नाइट्रोक्लोरोफार्म बनाता है, जिसे क्या कहते हैं? पिक्रिक क्लोरोपिक्रिन। ये पेपर में बहुत पूछा जाता है क्लोरोपिक्रिन। ऐसे पूछ लेगा chloroform से क्लोरोपिक्रिन कैसे प्राप्त करेंगे, तो इसका रिएक्शन हो जाएगा हमारा C single one C S C L C L single one C L single one H plus. अब इसको हम इस तरह से तोड़ सकते हैं O H N O two, फिर गर्म कर देंगे हम इसको तो हमारा बन जाएगा C L C L single one, ये एच टू ओ हमारा निकल जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा एन ओ टू। इसी को क्या कहते हैं? नाइट्रोक्लोरोफार्म, नाइट्रोक्लोरोफार्म या इसी को क्लोरोपिक्रिन कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसी में का चौथा पॉइंट है, chloroform की क्रिया एसीटोन से। chloroform की क्रिया एसीटोन से, एसीटोन का सूत्र क्या होता है? C H three C O C H three. इसमें क्या रहता है? chloroform पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में एसीटोन से क्रिया करके क्या बनाता है? क्लोरीटोन बनाता है। ये भी अक्सर क्या होता है जब क्वेश्चन करके पूछ लेता है क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड में। तो इसका रिएक्शन हो जाएगा C H C L three plus C H three C O C H three, तो ये बन जाएगा C L C H three single one C single one C H three single one C C L three single one O H. इस तरह से अगर कम समझ में आए दोस्तों तो इस रिएक्शन को हम इस तरह से पलट कर लिख सकते हैं, तो ऐसे ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे हो गया एसीटोन है हमारा सी एच थ्री, इसको सी डब्ल्यू वन ओ लिख सकते हैं सी एच थ्री, तब भी ये एसीटोन ही है, एसीटोन है। और ये हो गया हमारा chloroform. chloroform को हम थोड़ा पलट कर लिखेंगे तो ये हो जाएगा एच सी सी एल थ्री, वही चीज़ है, chloroform है। फिर इसको अगर हम गर्म करेंगे तो इसको इसके साथ कर देंगे और एक बॉन्ड यहाँ पर लगा देंगे, तो इससे ज़्यादा समझ में आता है। C H three C single one C H three single one हो जाएगा हमारा ओ एच, ये हो जाएगा हमारा single one C C L three. इसको क्या कहते हैं? क्लोरीटोन।
मुझे ये रिएक्शन ज़्यादा पसंद है क्योंकि इससे मेरे समझ में आ जाता है, शायद आपको भी इससे समझ में ज़्यादा आएगा। फिर नेक्स्ट है हमारा पांचवा है कार्बिल एमीन अभिक्रिया। कार्बिल एमीन अभिक्रिया, इसे कार्बिल एमीन या आइसोसाइनाइड परीक्षण भी कह, कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है, chloroform को एनिलीन या अन्य प्राथमिक एमीन के साथ तथा अल्कोहलिक केओएच के साथ गर्म किया जाता है तो फेनिल आइसोसाइनाइड बनता है। और इसी की अभिक्रिया को क्या कहते हैं, कार्बिल अमीन या आइसोसाइनाइड परीक्षण कहते हैं। तो चलिए रिएक्शन के द्वारा हम देखते हैं। chloroform की क्रिया एनिलीन से कराते हैं और अल्कोहलिक केओएच के साथ, तो aniline C six H five N H two plus C H C L three chloroform हो गया, प्लस थ्री के ओ एच संतुलन के लिए ये अल्कोहलिक रहेगा और इसको हम गर्म करेंगे तो क्या हमारा क्या बन जाएगा, C six H five N C plus three K C L plus three H two O. इसी को हम क्या कहते हैं, फेनिल आइसोसाइनाइड। और इसी में का एक रिएक्शन मैं कह देता हूँ, चाहे ये एनिलीन रहे चाहे अन्य प्राथमिक एमीन आए। जैसे अन्य प्राथमिक एमीन में हो गया हमारा मेथिल एमीन, एथिल एमीन। तो जैसे मैं एथिल एमीन से कह देता हूँ, ये हो गया हमारा एथिल एमीन का सूत्र है, प्लस ये हो गया chloroform, प्लस ये three K O H alcoholic based रहेगा। इसको हम कर देंगे गर्म तो हमारा बन जाएगा C two H five N C, इसको हम बोलेंगे एथिल आइसोसाइनाइड, प्लस हमारा क्या निकल जाएगा three K C L plus three H two O. अब हम बढ़ते हैं अगले स्टेप की ओर। हमारा छठा हेडिंग आता है गुणधर्म में राइमर टीमैन अभिक्रिया, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्बिल अमीन अभिक्रिया हमारा हो गया, अब आएगा हमारा राइमर टीमैन अभिक्रिया। अब राइमर टीमैन अभिक्रिया में क्या रहता है दोस्तों हमारा, इसमें chloroform की क्रिया फिनॉल तथा कास्टिक सोडा विलयन के साथ करते हैं। किसकी? chloroform की क्रिया Phenol C six H five O H तथा कास्टिक सोडा विलयन के साथ किया जाता है, तब हमारा क्या बनता है? हमारा सैलिसिल एल्डिहाइड, या इसी को कहते हैं आर्थो हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। तो अब मैं इसको स्ट्रक्चर फॉर्म में लिखूंगा जिससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये हो गया हमारा फिनॉल, फिनॉल हो गया plus C H C L three हो गया हमारा chloroform plus three N A O H. तीन अणु इसलिए लिए हैं क्योंकि क्लोरीन संतुलन हो जाएगा। इसको कर देंगे हम गर्म। तो हमारा जो परिभाषा है, कहा है जब chloroform की क्रिया फिनॉल तथा कास्टिक सोडा विलयन के साथ गर्म किया जाता है तो हमारा क्या बनता है? सैलिसिल एल्डिहाइड, जिसी को क्या कहते हैं? आर्थो हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड कहते हैं, आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड कहते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा ओ एच हमारा हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा सी एच ओ। इसी को क्या कहते हैं? Ortho hydroxy L benzaldehyde, benzaldehyde plus हमारा क्या निकल जाएगा? Three N A C L निकल जाएगा प्लस टू एच टू ओ निकल जाएगा। तो दोस्तों यहीं पर हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। दोस्तों यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ उस बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता रहे। धन्यवाद।